नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई हर प्रकार की जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। जानकारी ऐसी कि जिस पर यदि आप अमल करते हैं तो उसका प्रतिफल आप अवश्य ही देखते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। आज हम आप लोगों को बताएँगे राहु ग्रह व केतु ग्रह से बनने वाले पाँच ऐसे खराब योग जो जन्म कुंडली में बन जाते हैं तो व्यक्ति को जीवन पर्यंत पीड़ा देते हैं और सही समय पे इनसे संबंधित उपाय न किया जाए तो व्यक्ति हमेशा प्रताड़ित रहता है और भयंकर रूप से इनकी पीड़ा हमें देखने में आती है। तो जानते हैं इनमें से पहला जो सबसे खराब योग बताया गया है वह कौन सा है। पहला व सबसे खराब योग जो राहु ग्रह व केतु ग्रह के द्वारा बनता है वह है काल सर्प योग। जब राहु ग्रह व केतु ग्रह के बीच में सभी ग्रह आ जाते हैं, एक और इनके ग्रह फंस जाते हैं तो काल सर्प योग माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ग्रह फंस जाते हैं और वह अपना पूर्ण फल व्यक्ति को नहीं दे पाते हैं जब तक कि काल सर्प दोष का समाधान उपाय आदि न किया जाए। जन्म कुंडली में बारह प्रकार से काल सर्प योग बनता है। जैसे लग्न, पहले भाव में राहु हो, सप्तम भाव में केतु हो तो अनंत नामक काल सर्प योग बनता है। इसी तरीके से दूसरे में राहु हो, अष्टम में केतु हो तो कुलिक नामक काल सर्प योग बनता है। इसी तरीके से क्रम में वासुकी नामक काल सर्प योग, शंखनाद, पद्म, महापद्म, तक्षक, कर्कोटक, शंखचूड़, घातक, विषधर, शेषनाग, ये बारह प्रकार के काल सर्प योग होते हैं। आने वाले समय में हम इनसे संबंधित जानकारी, इनका फल और इनका समाधान, सबसे सरल उपाय भी हम आप लोगों के लिए लेकर आएँगे। तो काल सर्प योग यदि जन्म कुंडली में बन जाए तो इसका उपाय अति शीघ्र कर लेना चाहिए, क्योंकि ग्रह बंद हो जाते हैं, दूसरी ओर ग्रहों का भ्रमण नहीं हो पाता है और व्यक्ति को क्योंकि यह बंद पड़ जाते हैं तो पूर्ण फल तो वैसे भी नहीं मिलता है और जीवन पर्यंत फल में किसी भी ग्रह के हमेशा ही कमी रहती है। तो उपाय अवश्य कर लेना चाहिए। कभी-कभी तो वे इतना प्रताड़ित कर देते हैं कि व्यक्ति को कुछ देते ही नहीं है ग्रह। अगर वो ठीक स्थिति में भी है होने के लिए एक और भी, तो वो भी अपनी ओर से बंद हो जाते हैं। व्यक्ति हमेशा जीवन में व्यक्ति का स्ट्रगल ही रहता है किसी भी चीज़ में, कभी भी यश, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा कभी व्यक्ति को नहीं मिल पाती है। किया हुआ कोई भी कार्य व्यक्ति का फल व्यक्ति को नहीं दे पाता है। तो काल सर्प दोष की पूजा या इसका उपाय आदि अवश्य कर लेना चाहिए। अब दूसरा जो सबसे खराब योग माना जाता है वह माना जाता है राहु व केतु के द्वारा बनने वाला योग, ग्रहण योग या ग्रहण दोष भी हम इसे कहते हैं। जब राहु के साथ सूर्य आ जाए या चंद्रमा आ जाए, इसी तरीके से केतु के साथ सूर्य आ जाए या चंद्रमा आ जाए। कभी कभी क्या रहता है कि राहु के साथ सूर्य और चंद्रमा के साथ केतु या चंद्रमा के साथ सूर्य और राहु के साथ केतु आ जाते हैं। यह प्रबल व खतरनाक ग्रहण दोष माना जाता है। तो ग्रहण दोष का अर्थ यह होता है कि फल जो होता है कि व्यक्ति के जीवन में किसी भी चीज में ग्रहण लग जाता है। कोई भी कार्य करेगा तो वो पूरा नहीं होगा, ग्रहण लग जाएगा, कोई भी चीज आगे नहीं बढ़ पाएगी। किसी भी प्रकार की चीज, कोई भी शुभ कार्य व्यक्ति यदि करना चाहेगा तो किसी न किसी कार्य से उसमें रुकावट आ जाए आ जाएगी या किसी न किसी प्रकार से ग्रहण लग जाएगा। यानी कि ग्रहण दोष भी एक बहुत खराब दोष माना जाता है और खतरनाक ग्रहण दोष बन गया। जब राहु या केतु के साथ सूर्य या चंद्र किसी न किसी प्रकार से आगे तो यह जीवन पर्यंत पीड़ा देता है और हर चीज में रुकावट पैदा करता है, हर चीज में व्यक्ति के ग्रहण लगाता है। और आंशिक तौर पे भी यदि राहु के साथ सूर्य आ जाए तो भी व्यक्ति की चीजों में रुकावट अवश्य लगती है, ग्रहण अवश्य मतलब एक प्रकार से लगता ही लगता है। तो इस दोष का भी अवश्य ही समाधान कर लेना चाहिए। अब तीसरा जो खराब योग जो माना जा, जाता है राहु और केतु का, वह माना जाता है गुरु चांडाल योग। जब राहु के साथ या केतु के साथ बृहस्पति आ जाए, या केतु के साथ बृहस्पति आ जाए, गुरु चांडाल योग, यानी कि व्यक्ति की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, कहते हैं। यानी कि बुद्धि कभी भी व्यक्ति का आ, सही निर्णय नहीं ले पाती, सही काम कभी नहीं कर पाती। गुरु चांडाल यानी गुरु बुद्धि के कारक है और राहु केतु चांडाल ग्रह, व्यक्ति की अच्छी बुद्धि भी खराब हो जाती है। यानी कि सही निर्णय व्यक्ति जीवन में कभी नहीं ले पाता है। बचपन से ही बुद्धि का उसको हमेशा ही प्रॉब्लम रहेगी, बुद्धि भ्रम अवश्य ही रहेगा। किसी न किसी प्रकार से बुद्धि के कारण उसके जीवन में बहुत यानी कि अत्यधिक समस्याओं का उसे समाधान, समस्याओं का उसको वाला सामना करना पड़ेगा। क्योंकि गुरु चांडाल योग का फल ही यही होता है कि व्यक्ति की बुद्धि उल्टी हो जाती है, व्यक्ति कभी भी सही निर्णय नहीं ले पाता, सही कार्य नहीं कर पाता है और हमेशा अपनी बुद्धि से परेशान रहता है, बुद्धि भ्रम उसे रहता है और कोई भी आदमी ऐसे व्यक्ति को बेवकूफ बना जाता है गुरु चांडाल योग में। तो इस योग का भी हमें समाधान कर लेना चाहिए, उपाय कर लेना चाहिए, नहीं तो यह दोष, यह योग भी हमें बहुत बड़ी पीड़ा देता है। किसी ऐसी मुसीबत में फंस जाते हैं क्योंकि बुद्धि काम नहीं करेगी तो भयंकर पीड़ाओं का सामना करना ही पड़ेगा। तो ऐसी पीड़ा में फंस जाएंगे कि जिससे निकलना ही मुश्किल हो जाएगा। तो इस योग का भी, इस दोष का भी समाधान हमें अवश्य कर लेना चाहिए। अब चौथा व सबसे खराब योग जो माना गया है वह माना गया है बाधक योग। जब सूर्य व चंद्रमा से, सूर्य व चंद्रमा के आगे पे राहु या केतु हो जाए, सूर्य या चंद्रमा के आगे पे राहु या केतु हो जाए तो यह बाधक योग होता है। यह जीवन में बाधाएं उत्पन्न करता है, समय समय पे कार्यों में रुकावट उत्पन्न करता है। तो यह योग भी कोई बहुत अच्छा नहीं माना जाता है। स्वास्थ्य से संबंधित यह जीवन में दिक्कतें पैदा करता है। व्यक्ति की आगे को उन्नति जो होती है वह रुक जाती है।
आगे को चीजें बढ़नी व्यक्ति की बंद बंद हो जाती हैं। तो इस दोष का, इस योग का भी व्यक्ति को समय रहते समाधान कर लेना चाहिए, नहीं तो जीवन में यह भी बहुत ज्यादा पीड़ा देता है और समय समय पर बाधाएँ उत्पन्न करता है। तो यह बाधक योग। अब अगला जो योग माना गया है वह बताया गया है पांचवा और बहुत खराब योग, जब सूर्य व चंद्रमा के पीछे राहु या केतु बैठ जाए। सूर्य है आगे है, चंद्रमा आगे है, मान के चलिए पीछे पे राहु है या केतु है, ऐसी स्थिति मारक योग कहा जाता है। यह समय समय पे व्यक्ति को कष्ट देती है, स्वास्थ्य से संबंधित कष्ट, स्वास्थ्य से संबंधित हानि, इस इस प्रकार का कष्ट की जो व्यक्ति को बिल्कुल शरीर को कष्ट, कोई एक्सीडेंटल योग या कोई मेंटली आदमी को मतलब बहुत बड़ा डिस्टर्ब दे देगा, तो मारक योग जो कष्ट पहुंचाता है व्यक्ति को, तो यह योग भी बहुत खराब योग माना गया है। जब सूर्य के या चंद्रमा के पीछे पे राहु या केतु बैठ जाए और या सूर्य चंद्र इनके आगे आ जाए, मारक योग जो समय समय पे व्यक्ति को इसमें विश्वासघात, किसी व्यक्ति से शत्रु का आघात, ऐसा भी रहता है। किसी के साथ हमारी शत्रुता है और छिपके वह हम पे वार कर दे, तो ये मारक योग माना गया है। और दूसरा, जब यदि राहु के आगे सूर्य व पीछे चंद्र, ऐसी स्थिति हो जाती है तो यह यह घातक योग कहलाता है। ज्योतिष शास्त्र में राहु के जो संज्ञाएँ दी गई हैं, बाधक है, मारक है, घातक है। यदि राहु के आगे सूर्य पीछे चंद्र, यदि केतु के आगे सूर्य पीछे चंद्र, तो ये घातक योग है। यह जीवन में समय समय पे घात यानी कि पीड़ा देगा, यानी कि कोई भी योग अच्छे नहीं है। यह कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रकार के खराब फल तो देते ही देते हैं, और जिन भावों में ये आगे पीछे बन रहे हैं उनका, उन भाव का फल तो यह नष्ट करते ही करते हैं, और जहां पे दृष्टि है उस, उस भाव का भी फल नष्ट करते हैं। इत, इतने खराब यह योग है। और जो इन, इनका जो अभी हमने बताया इसका फल और भी है, लेकिन जो फल है वो खराब ही है। कहीं ना कहीं मारक है तो वो बार बार हमें मारी पैदा करने वाला है, भले वो पैसे की मार होगी, जमीन जायदाद की मार होगी, स्वास्थ्य की मार होगी। बाधा है वो कहीं पर भी बाधा उत्पन्न करेगा, कहीं पे मकान बनाएंगे वहां पर बाधा हो जाएगी, कहीं पे कोई गाड़ी ले रहे हैं तो उसमें विलंब, उसमें बाधा हो जाएगी, कोई कार्य कर रहे हैं उसमें बाधा आ जाएगी, कहीं ना कहीं बाधा, हर चीज में बाधा। इसी तरीके से कहते हैं ग्रहण दोष है, ग्रहण लग गया तो बस वो कार्य होगा ही नहीं, हम कितना ही प्रयास करें, कितना ही दबाव डालें, उसमें हर प्रयत्न कर ले तो वो ग्रहण लग ही गया है। गुरु चांडाल दोष है बुद्धि, हम कितना ही कुछ न कर ले, लेकिन हम कितना ही प्रयास करें, सब कुछ सोच समझ के जाएं कि भाई हमने ये निर्णय लेना है, दस लोगों से भी हमने पूछ लिया कि भाई ये निर्णय लेना है, लेकिन जब हम निर्णय लेंगे तो वो निर्णय गलत हो जाएगा, यानी कि हमारे द्वारा लिया गया है तो वो निर्णय गलत हो जाएगा। तो ये गुरु चांडाल दोष का इस तरीके का फल है। काल सर्प दोष, जिसमें ग्रह बंद हो जाते हैं, भाई क्या कहना, हर ग्रह बंद है, उसका पूर्ण फल मिलेगा नहीं, उससे हम उम्मीद जो कर रहे हैं सब जाया है हमारी उम्मीद करने की, हमें उससे कुछ प्राप्त नहीं होना है, बस जो चल रहा है जैसा हम कर रहे हैं उससे भी कम हमें प्राप्त होना है। ये काल सर्प दोष का है फल है।
जो हम उम्मीद कर रहे हैं भविष्य में कि हमें इतना प्राप्त होगा तो उससे बहुत कम प्राप्त हो रहा है। ये काल सर्प दोष का, भले वो कौन कोई भी काल सर्प दोष है, अभी हम आप उसके लिए उनका फल लेके आएंगे, वो फल भी चरित्रार्थ होता है, घटित होता है, लेकिन एक जो सीधा सा सरल सा फल है वो यह है। तो जब इस तरीके के <clears throat> योग राहु और केतु के द्वारा जन्म जन्म कुंडली में बन रहे हैं तो समाधान अति शीघ्र कर लेना चाहिए जब अपने को पता हो। नहीं पता है तो छोड़िए और पता लगाइए। अगर जब ऐसी बाधाएं जीवन में आ रही हैं, कुछ न कुछ जीवन में दिक्कतें आ रही हैं तो पता लगाइए, पता चलता है तो उपाय अति शीघ्र कर लीजिए। उपाय करने से मार्ग खुल जाता है, द्वार खुल जाते हैं और आदमी के जो कार्य हैं, जो जिन चीजों को चाह रहा है वो बनने लग जाते हैं, सफल होने लग जाते हैं। तो ये बहुत अच्छी जानकारी थी, यदि पसंद आए तो जरूर आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं। यदि स्वयं की जन्म पत्रिका आदि में है तो अमल करिए, उपाय समाधान आदि करिए इनका। और जानकारी से संबंधित किसी प्रकार का कोई संशय, कोई संदेह हो तो नीचे पे हमारे नंबर दिए रहते हैं, आप किसी भी नंबर पे संपर्क कर हमसे सीधा संपर्क कर सीधी बात कर सकते हैं। हम आपको उससे संबंधित जो भी रहेगा आपको जानकारी उपलब्ध कराएंगे। तो नए लोगों से हमेशा आग्रह रहता है Gayatri jyotish Kendra के साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। बहुत अच्छी जानकारी है, कभी भी कहीं भी ज्योतिषी जानकारी हमारे काम ही आती है। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।